हेलो फ्रेंड, मैं Brajesh Kumar official YouTube channel G O V T यानी गवर्नमेंट जॉब्स फॉर यू में आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में लाइब्रेरियन यानी लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन असिस्टेंट के 25 पद के बारे में बताने वाला हूं। और लाइब्रेरी साइंस की फील्ड में 25 पद कम नहीं होता है, बट एक ही प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यह है कि यह जो वैकेंसी है कंट्रेक्चुअल बेसिस पे आवेदन आमंत्रित हैं, यानी जिसे हम अप्रेंटिसशिप कहते हैं। तो यह जो वैकेंसी है अप्रेंटिसशिप के लिए है और टोटल 25 पदों पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। टोटल 30 पद हैं, जिसमें 5 पद हैं कंप्यूटर साइंस में और 25 पद हैं लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस में, जो इंटर्नशिप के लिए आवेदन आमंत्रित हैं। तो सबसे पहले हम बात करें कि यदि आप एप्लीकेशन फॉर्म और नोटिफिकेशन दोनों डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है कि इस चैनल के द्वारा जो वेबसाइट बनाया गया है, वेबसाइट का नाम है G O V T jobs for you dot O R G. इस वेबसाइट पे आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का और फॉर्म डाउनलोड करने का दोनों लिंक आपको मिलेगा। इजीली वन क्लिक में आप डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर इस वेबसाइट पर विजिट करें और डेली विजिट करें, क्योंकि डेली वैकेंसी अपडेट की जाती है। अब मैं बात करूं कि मैं ऑलरेडी गवर्नमेंट सर्विस में हूं और मैं जो वीडियो बनाता हूं केवल आपके लिए बनाता हूं, तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल जो है उसको सब्सक्राइब भी करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि लाइब्रेरी साइंस की फील्ड में 25 पद हैं तो लाइब्रेरी प्रोफेशनल्स जो एलिजिबल हैं वो अप्लाई करें। इसके लिए कोई एक्सपीरियंस की रिक्वायर नहीं है, फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई करें। इस बात को आपको विशेष ध्यान रखना है। तो अब हम बात करें कि यह जो ट्रेनिंग पीरियड है एक साल के लिए आता है। पद का नाम है यानी लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस के फील्ड में आवेदन आमंत्रित हैं। टोटल 25 पद हैं। इस पद के लिए क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, तो ग्रेजुएट के साथ में डिप्लोमा यानी degree library information science one year का डिग्री है। आफ्टर ग्रेजुएशन के बाद degree in library information science है तो आप अप्लाई करेंगे। इसके लिए नौ नौ हज़ार रुपये आपको पर मंथ मानदेय के रूप में सैलरी मिलेगा। दूसरा पद कि बारहवीं स्टैंडर्ड पास आउट है और डिप्लोमा लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में थ्री ईयर का है किसी भी संस्था या यूनिवर्सिटी से, तो आप अप्लाई करेंगे। तो डिप्लोमा वाले कैंडिडेट के लिए आठ हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी मिलेगा और डिग्री वाले कैंडिडेट के लिए नौ हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी मिलेगा। यानी डिग्री जो किए हैं उन प्रोफेशनल्स के लिए, यानी डिग्री आप किए हैं तो आप सभी के लिए जो है नौ हज़ार रुपये सैलरी है और डिप्लोमा आप किए हैं तो आपके लिए आठ हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी मिलेगा।
कंप्यूटर साइंस में टोटल पाँच पद हैं और डिप्लोमा इन कंप्यूटर साइंस मांगा हुआ है। और क्वालिफिकेशन में टोटल, सॉरी क्वालिफिकेशन में तो इतना ही है, सैलरी में आठ हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी है। यदि आप इस पद के लिए इंटरेस्टेड हैं और अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या रिक्वायर होगी वो हम बात करते हैं कि जो अप्रेंटिसशिप है इसकी संख्या बढ़ाया और घटाया जा सकता है, क्योंकि मैं डिटेल जानकारी आपको बता रहा हूँ। यह जो डिपेंडेंट है यानी जो सीटों की जो संख्या बढ़ाने घटाने का जो राइट्स हैं वह है DRDO को। जैसे ही रिक्वायर होगा सीट में बढ़ाया घटाया जा सकता है। उसके बाद से यहाँ पे सेकेंड फर्स्ट नंबर में जो है candidate are required to download application form. Application form आपको वेबसाइट से डाउनलोड करना है। कहाँ से? DRDO के वेबसाइट से। दूसरी बात कि एप्लीकेशन फॉर्म फिल फिल करना है। इसके बाद जो है आपको एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करना है। सेंड करने के लिए एड्रेस है to the director DESIDOC Metcalfe House Delhi, pin code है double one double zero five four. यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा, हमें ऐसा लग रहा है कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा वीडियो बड़ा होगा बट समझ में ज़रूर आएगा। S C S S C S T O B C candidate के लिए और जो है यदि आप अप्लाई करना चाहते थे हैं, यानी एस सी एस टी और ओ बी सी कैंडिडेट जो लाइब्रेरी प्रोफेशनल्स हैं और कंप्यूटर साइंस के प्रोफेशनल्स हैं अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट का जो है कास्ट सर्टिफिकेट आपको बनवा कर देना पड़ेगा। और जो कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा सेंट्रल गवर्नमेंट का लगेगा, स्टेट का काम नहीं चलेगा। यदि आप अदरवाइज आपका जो है जनरल में आप अप्लाई करेंगे। यहाँ तक तो नियम समझ में आ गया होगा। अब अपर एज लिमिट है तो candidate should be maximum age limit है अट्ठाईस साल। और जो इसके लिए रिटन टेस्ट और इंटरव्यू हो सकता है कि रिटन टेस्ट भी हो और हो सकता है कि इंटरव्यू भी हो। इसमें स्लैश लगाया हुआ है यानी कि रिटन टेस्ट या इंटरव्यू या दोनों हो सकता है। S C S T candidate और ओ बी सी कैंडिडेट के लिए एज लिमिट में sorry S C S T candidate के लिए एज लिमिट में जो है पाँच साल का छूट है और ओ बी सी कैटेगरी के लिए एज लिमिट में तीन साल का छूट है। यह छूट इसलिए है कि यह जो वैकेंसी है DRDO सॉरी DRDO के वेबसाइट से डाउनलोड करना है, DESIDOC में आवेदन आमंत्रित किया गया है न्यू दिल्ली में। अब हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म पहुंचने की जो अंतिम तिथि है twenty first days date of advertisement DRDO के वेबसाइट पर। जिस दिन DRDO के वेबसाइट पर यह एडवर्टाइजमेंट अपडेट किया गया है उस दिन से आपको ट्वेंटी फर्स्ट डेज काउंट करना है और वही अंतिम तिथि होगा। तो इसलिए आप विदाउट डिले किए हुए, विदाउट लेट किए हुए आज ही या कल ही एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करके जल्दी से फिल करके आप सेंड कर दें, जिससे कि टाइम से पहले आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिसिप्ट हो जाए।
दूसरी बात, सिलेक्शन प्रोसेस और क्राइटेरिया जो है तो ऑल कैंडिडेट के लिए <clears throat> जो है रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट के लिए। और यह किस आधार पे शॉर्टलिस्ट किया जाएगा तो मेरिट बेसिस के आधार पे शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। इसके बाद जो है और भी डिटेल जानकारी है जो मैं अभी मैं बताऊंगा तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो, होता जाएगा। अब यहाँ पे है सेवन नंबर में shortlist candidate must bring all original certificate, यानी जो भी कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा इंटरव्यू डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए सभी ओरिजिनल सर्टिफिकेट लेकर जाना है। जो इंटरव्यू या जो शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट के लिए जो वैकेंसी है, DESIDOC जो डायरेक्टर, DESIDOC के जो डायरेक्टर हैं उस टीम के द्वारा यह कार्य पूरा किया जाएगा। इसके बाद only selected candidate will be inform through the letter या जीमेल थ्रू, यानी शॉर्टलिस्ट मेरिट के आधार पर शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट को ही जो है लेटर या जीमेल के थ्रू या फ़ोन के थ्रू आपको इन्फॉर्म किया जाएगा कि आपको DESIDOC में शॉर्टलिस्ट किया गया है और DRDO के थ्रू यह नोटिफिकेशन आया है। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए NATS के पोर्टल पे आपको जाना है, वहाँ से सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म आपका फिल होगा। तो यह तो बात की बात है। और कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं तो 2022 और 2023 जो कैंडिडेट हैं एलिजिबल हैं, वही कैंडिडेट 2022 और 2023 के पास आउट कैंडिडेट एलिजिबल हैं। यह एप्लीकेशन फॉर्म है जो आपको एप्लीकेशन जो फॉर्म है यही आपको फिल करके सेंड करना है। तो यह एप्लीकेशन फॉर्म इस चैनल के द्वारा जो वेबसाइट बनाया गया है वहाँ पे आपको जाना है, वैकेंसी में जाना है और वैकेंसी में यानी Librarian Government jobs vacancy में आप जाएंगे और उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो यह डिटेल जानकारी आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित हैं। जो वैकेंसी है defence scientific information and documentation centre new Delhi में आवेदन आमंत्रित हैं। इसी तरह का अपडेट और नई वीडियो की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके।